क्या सच में हिंदू शब्द विदेशी है? पिछले कई दिनों से राजनीतिक गलियारों से लेकर सड़क चौराहों तक यह सवाल पूछा जा रहा है। मेरी सबसे बड़ी पीड़ा यह है कि अगर हिंदू शब्द भी हमारा नहीं है तो हमारा है क्या? अगले एक मिनट मुझे ध्यान से सुनिएगा, आप जान जाएंगे कि हिंदू शब्द हमारा अपना है या फिर हमने उधार लिया है। हिंदू शब्द को विदेशी साबित करने वाले तर्क देते हैं कि यह शब्द पारसियों की भाषा फारसी से आया है। parsi लोग स को हा कहते थे, इसीलिए वे sindhu नदी के पूरब में रहने वालों को हिंदू कहने लगे। अब parsi लोग तो विदेशी हैं, इसलिए हिंदू शब्द भी विदेशी हुआ। लेकिन लेकिन ये अधूरा सच है। कैसे, आगे बताऊंगा। पहले आप ये जान लें कि parsi कौन है। इतिहासकार मानते हैं कि parsi कोई और नहीं, आर्यों की ही एक शाखा है जो प्राचीन काल में सप्त sindhu के पश्चिम में बस गए। सप्त sindhu प्रदेश क्या हैं? वो इलाके जिनमें आर्यावर्त की सात नदियां शामिल थीं। पारसियों की पवित्र पुस्तक का नाम है जिंद अवेस्ता। ऋग्वेद और जिंद अवेस्ता, इन दोनों ग्रंथों में कई सिमिलैरिटीज हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि फारस के रहने वाले हमारी ही तरह आर्य थे, इसीलिए लैंग्वेज में थोड़ा डिफरेंस है, लेकिन एसेंस बहुत हद तक वही है। और हा को एक दूसरे की जगह प्रयोग करने वाली जिस परंपरा का पूरा क्रेडिट हम पारसियों को देते हैं, वो दरअसल उन्होंने हम हिंदुस्तानियों से ही सीखी थी। ज्ञान के आदि स्रोत ऋग्वेद में सरस्वती नदी को हरस्वती कहा गया है। तम ममर्त दुच्छुना हरस्वती। हमारा अथर्ववेद कहता है हरितो न रहया। और वैदिक शब्दकोश निघंटु में इस बात को और क्लियर करते हुए लिखा गया है सरितो हरितो भवंती, यानी सरिता ही हरिता हो गई। सरिता और हरिता दोनों एक ही हैं। इतना ही नहीं, ऋग्वेद में संबोधन के लिए नेता sindhu नाम का जिक्र मिलता है। इन प्रमाणों से दो बातें शीशे की तरह साफ हो जाती हैं। पहली, सा और हा का एक दूसरे की जगह प्रयोग हमारे ही यहां शुरू हुआ, और दूसरी, sindhu शब्द को प्राचीन काल में राष्ट्र के रूप में प्रयोग किया जाता था, जो कि समय के साथ हिंद या हिंदू हो गया। आज भी पश्चिमी भारत और गुजरात में जो शौरसेनी भाषा बोली जाती है, उसमें सा को हा ही कहा जाता है। इससे प्रूव होता है कि हिंदू शब्द वैदिक काल से ही हमारा है, और बृहस्पति आगम में तो साफ साफ हिंदू और हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया भी गया है। ओंकार मूल मंत्राढ़ पुनर्जन्म दृढ़ाशय गोभक्तो भारत गुरु हिंदुर हिंसन दूषकः हिंसया दूयते चित्त तेन हिंदुरी तीर्यतः। यानी ओंकार जिसका मूल मंत्र है, जो गोभक्त हैं, पुनर्जन्म में जिनकी दृढ़ आस्था है, भारत ने जिसका प्रवर्तन किया है तथा हिंसा की जो निंदा करता है वो हिंदू है। हिमालयात समारभ्य यावत इंदु सरोवरम तम देव निर्मितम देशम हिंदुस्थानम प्रचक्षते।
हिमालय से प्रारंभ होकर इंदु सरोवर यानी हिंद महासागर तक यह देवनिर्मित देश हिंदुस्तान कहलाता है। हिंदू शब्द में ही उत्तर में हिमालय का प्रतीक है और इंदु दक्षिण में फैले सिंधु यानी समुद्र का। इसका मतलब हुआ हिमालय से सिंधु तक का पूरा क्षेत्र हिंदुस्तान है और इसके सभी निवासी हिंदू हैं। हिंदू शब्द विदेशी नहीं है, पूरी तरह से भारतीय है, हमारा अपना है और हम सबको हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान पर गर्व होना चाहिए।